Hello students, NCERT maths class tenth में आप सभी का स्वागत है। आज हम प्रश्नावली 15.1 में ही प्रश्न क्रमांक बारहवा सॉल्व करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। संयोग के एक खेल में, तो संयोग का जो एक खेल होता है इसे चांस गेम भी बोलते हैं, और इसमें होता क्या है कि एक चक्र होता है, इसमें एक तीर लगा रहता है। अब ये तीर घूमता है और जिस संख्या पर ये रुकता है, थोड़ी देर घूमने के बाद ये विश्राम में आता है और जिस संख्या पर ये रुक जाता है वो संख्या जीत जाती है। तो इस तरीके का एक गेम होता है। अब इसमें क्या है कि क्वेश्चन में लिखा गया है कि संयोग के एक खेल में तीर को घुमाया जाता है, तो ये तीर घूमता है जो विश्राम में आने के बाद संख्याओं जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ में से किसी एक संख्या को इंगित करता है। तो जाहिर सी बात है कि जब ये घूमेगा तो किसी एक संख्या यानी एक परिमाण पर रुकेगा, एक परिणाम पर रुकेगा। तो आगे लिखा है कि यदि ये सभी परिणाम संप्रायिक हों तो इसकी क्या प्रायिकता है कि यह तीर इंगित आठ को करेगा, एक विषम संख्या को करेगा। ये नीचे दो और लिखे हुए हैं तो इनको हमें सॉल्व करना है। तो थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा कि ये पूरा जो गेम है इसमें कुल कितने परिणाम हैं। अब आप कहेंगे कि कुल की ज़रूरत क्यों है, तो हमारा सीधा सा उत्तर होगा कि प्रायिकता का जो फॉर्मूला है उसमें कुल परिणामों की संख्या हमें मालूम होनी चाहिए, चाहे क्वेश्चन के कितने भी हिस्से कर दिए गए हों, वन टू थ्री फोर, चाहे कितने भी हिस्से कर दिए गए हों, लेकिन हमें कुल परिणाम तो मालूम ही होना चाहिए। तो इस गेम में कुल परिणाम कितने हैं, तो टोटल रिजल्ट देखेंगे आप तो देखिए या तो संख्या एक आ सकती है, हमें मालूम तो है नहीं कि तीर कहाँ पे रुकेगा, है ना, तो संख्या एक भी आ सकती है, संख्या दो भी, दो पर भी तो रुक सकता है, तीन चार पाँच छः इन पर भी रुक सकता है, सात आठ इन पर भी रुक सकता है। तो ये जो तीर है इन सभी संख्याओं में से कहीं पर भी रुक सकता है। तो कुल परिणाम जो हो सकते हैं वो हमारे आठ होंगे। तो कोई भी हम सॉल्व करें, चाहे हम एक का हल सॉल्व करें, चाहे हम दो का हल सॉल्व करें, चाहे तीन का, चाहे चार का, हमें कुल परिणामों की संख्या तो आठ ही रहेगी। तो इसलिए हम यहाँ पे पहले का सॉल्व कर रहे हैं जिसमें आठ को करेगा, इंगित करेगा तीर आठ को, ये हमें दिखाना है। तो पहले आपको कुल परिणामों की संख्या तो मालूम होनी चाहिए। तो हमारी कुल परिणामों की संख्या जो होगी वो आठ होगी इस तरीके से। लेकिन अब हमारे यहाँ पे हमें अनुकूल परिणामों की संख्या भी मालूम होना चाहिए। अब आप कहेंगे कि अनुकूल परिणाम मतलब क्या? अनुकूल परिणाम, पहली बात तो ये है कि हमारे फॉर्मूले में होता है अनुकूल परिणाम, लेकिन अनुकूल परिणाम का मतलब क्या होता है? अनुकूल परिणाम का मतलब ये होता है कि जो हम सॉल्व कर रहे हैं उसमें हमें कितना दिखाया गया है, यानी कितने की प्रायिकता पूछी गई है।
तो यहाँ पे पहला सॉल्व जब हम कर रहे हैं तो हमारा अनुकूल परिणाम लिखा है कि आठ को करेगा, यानी कि जब ये तीर आठ को इंगित करेगा तब की प्रायिकता क्या है। तो मान लेते हैं कि जब ये तीर आठ को इंगित करेगा तो केवल एक परिणाम दिखाएगा, तो अनुकूल परिणामों की संख्या केवल एक ही होगी। अगर ये आठ को इंगित करेगा तो केवल एक ही परिणाम दिखाएगा ना, इसलिए कुल परिणाम अगर टोटल परिणाम हमने देखे तो हमारे तो आठ हैं, लेकिन जब ये तीर आठ को इंगित करेगा तो केवल और केवल एक ही परिणा-, परिणाम दिखाएगा। क्या करेगा? एक ही परिणाम दिखाएगा। इसलिए हम यहाँ पे अनुकूल परिणामों की संख्या एक लिखेंगे, क्योंकि केवल एक परिणाम दिखाएगा। तो देखिए आठ को इंगित करेगा तो एक ही परिणाम दिखा पाएगा। अगर एक विषम संख्या को, तो विषम इसमें क्या होती हैं? विषम तो होंगी जिसमें दो का भाग नहीं जाता, तो इसलिए एक तीन पाँच इस तरीके से वो सात ये हो जाएंगे। लेकिन अभी उसकी बात नहीं हो रही है, अभी केवल पहला हम लोग पॉइंट सॉल्व कर रहे हैं जिसमें कुल परिणामों की संख्या आठ है, अनुकूल परिणामों की संख्या केवल और केवल एक है, क्योंकि एक ही अंक को दिखाएगा तो एक ही परिणाम उसका आएगा। इसलिए प्रायिकता का फॉर्मूला हम लगा देंगे, और प्रायिकता का फॉर्मूला होता है अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल परिणामों की संख्या। अनुकूल परिणाम कितने हैं? एक हैं। कुल परिणाम कितना है? ये ऊपर देखिए कुल परिणाम आठ हैं। इस तरीके से ये पहले का आंसर आ जाएगा। चलिए दूसरा सॉल्व कर लेते हैं। तो दूसरा सॉल्व करेंगे तो दूसरा में क्या है, एक विषम संख्या को करेगा। तो विषम संख्या को इंगित कहाँ कहाँ कर सकता है, क्या आप मुझे बता सकते हैं? तो देखिए विषम संख्या यानी कि जिसमें दो का भाग नहीं जाता, तो अगर एक को इंगित करेगा तो भी विषम संख्या को, अगर तीन को इंगित करेगा तो भी विषम संख्या को ही इंगित कर रहा है, अगर पाँच को इंगित करेगा यानी पाँच की ओर आएगा तो भी ये विषम संख्या को ही इंगित कर रहा है, और अगर सात को इंगित करेगा तो भी ये विषम संख्या को। तो अगर विषम संख्या की बात हो रही है तो हमारे अनुकूल परिणाम कितने हो जाएंगे? एक या तो यहाँ आ सकता है, दो या तो यहाँ आ सकता है, तीन और एक हो जाएगा चार। तो ये इतनी जगह जा सकता है। अनुकूल परिणाम तो चार होंगे, लेकिन प्रश्न ये उठता है कि कुल परिणाम कितने होंगे। तो क्या आप बता सकते हैं कि कुल परिणाम कितने होंगे? कुल परिणाम तो उतने ही होंगे जितने हम लोगों ने पहले में लिए हैं, क्योंकि टोटल परिणाम तो आठ ही हैं। इसलिए हम यहाँ पे पहले लिखेंगे कुल परिणामों की संख्या, और कुल परिणामों की संख्या कितनी है? ये आठ है। अब हम लिखेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या। तो अनुकूल परिणाम कितने होंगे? तो आंसर है चार होंगे, क्योंकि विषम अंक के बारे में बताया गया है। विषम अंक कौन-कौन से होते हैं? अगर हम ब्रैकेट में लिखना चाहें तो विषम अंक एक, तीन, पाँच, सात होंगे। तो टोटल कितने परिणाम हो जाएंगे? चार, इसलिए ये हो जाएंगे चार।
तो ये यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि अनुकूल परिणाम कितने होंगे, चार। इसलिए प्रायिकता का फॉर्मूला प्रायिकता बराबर अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल परिणामों की संख्या। तो इस तरीके से हमने लिखा। अब अनुकूल परिणाम बताइए कितने हैं, अनुकूल परिणाम चार हैं और कुल परिणाम कितने हैं, आठ हैं। इनको कैंसिल करेंगे तो चार एकम चार और चार दूनी आठ, इस तरीके से कैंसिल हो जाएगा। तो ये दूसरा भी सॉल्व हो जाएगा। अब हम बात करेंगे तीसरे क्वेश्चन की। तीसरे में लिखा है कि दो से बड़ी संख्या को करेगा। तो अगर ये तीर दो से बड़ी संख्या को इंगित करेगा तो देखिए ध्यान से यहाँ पे, पहले तो मैं यहाँ पे थर्ड लिख लेता हूँ, फिर आपको ध्यान से देखना है कि दो से बड़ी संख्या को कैसे इंगित करेगा। दो से बड़ी संख्या है तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, तो अनुकूल परिणाम कितने होंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, क्योंकि दो से बड़ी यहाँ से स्टार्ट होती है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अनुकूल परिणाम हो जाएंगे छः और कुल परिणाम तो वैसे भी हमारे कितने थे, आठ थे। तो पहले कुल परिणामों की संख्या लिख लेंगे हम लोग। कुल परिणामों की संख्या होगी कितनी, आठ। अब हम लिखेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या। परिणामों, अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी होगी देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ से दो से बड़ी संख्या पूछी गई है। आप क्वेश्चन में देखेंगे तो आपसे पूछा गया है कि दो से बड़ी, देखिए यहाँ पे लिखा भी है दो से बड़ी संख्या को इंगित कब करेगा, दो से बड़ी संख्या को तीन को करेगा, या तो चार को या तो पाँच को। तो इतने सारे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी। इसलिए प्रायिकता का फॉर्मूला, तो अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल परिणामों की संख्या। अनुकूल परिणाम कितने हैं, छः, कुल परिणाम कितने हैं, आठ, दो तिया छः, दो चौके आठ, तो आएगा तीन बटे चार, इस तरीके से। अब इसके बाद चौथे नंबर पर जो दिया गया है, चौथे नंबर पर क्या दिया गया है, नौ से छोटी संख्या को करेगा। तो नौ से छोटी संख्या, पहले तो हम फोर्थ नंबर डाल लेते हैं और यहाँ पे कुल परिणामों की संख्या जो रहती है वही लिख लेते हैं, कुल परिणामों की संख्या, कुल परिणामों की संख्या। और कुल परिणामों की संख्या कितनी होती है, ये तो आठ ही होगी। अब लिखेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या। तो अनुकूल परिणाम कितने होंगे आइए देखते हैं। नौ से छोटी पूछा गया है, नौ से छोटी सभी होंगी। कितने परिणाम होंगे नौ से छोटे, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक, यानी कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ ही परिणाम होंगे। नौ से छोटे तो सभी हैं, तो नौ से छोटे में आठ भी आ सकता है, सात भी आ सकता है, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक भी आ सकता है। इसलिए अनुकूल परिणामों की संख्या भी कितनी होगी, आठ ही होगी। इसलिए प्रायिकता का फॉर्मूला लगा देंगे। प्रायिकता का फॉर्मूला क्या होता है, अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल परिणामों की संख्या। अनुकूल परिणाम आठ हैं, कुल परिणाम भी आठ हैं, आठ से आठ कैंसिल, एक बटे एक बराबर एक, तो ये आ जाएगा एक आंसर। तो इस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा। आप इसको नोट करना चाहें तो इसे यहाँ से नोट भी कर सकते हैं। तो ये रहा स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको ये।
इसके बाद ये, इसके बाद ये, फिर ये। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। Thank you.